साल 2020 अपनी शुरुआत के साथ ही बुरी खबरें लेकर आ रहा है। इस साल में Bollywood को भी गहरी क्षति हुई है। Bollywood के दो लेजेंडरी कलाकार इरफान खान और ऋषि कपूर Bollywood को हमेशा के लिए अलविदा कह चुके हैं और अब हाल ही में एक और खबर आ रही है। खबर के मुताबिक Bollywood के दमदार Actor Sushant Singh Rajput ने मुंबई में अपने घर में फांसी लगाकर जान दे दी है। ये Bollywood के लिए और फैंस के लिए बहुत ही चौंकाने वाली खबर है। अभी तक उनके सुसाइड के फैसले के बारे में कुछ पता नहीं चला है। इस खबर को सुनने के बाद पूरे Bollywood इंडस्ट्री में शोक की लहर दौड़ पड़ी है। सुशांत Bollywood के बेहद लोकप्रिय और दमदार एक्टर थे। इन्होंने सबसे पहले टीवी सीरियल किस देश में है मेरा दिल नाम के धारावाहिक में काम किया था, पर उन्हें पहचान एकता कपूर के धारावाहिक पवित्र रिश्ता से मिली। इसके बाद उन्होंने Bollywood इंडस्ट्री में अपना कदम रखा, जिसके बाद उन्हें ज़बरदस्त रिस्पांस मिला। उनकी सबसे पहली फिल्म काय पो छे थी, जिसमें उन्होंने लीड एक्टर के तौर पर काम किया था। इसके बाद उनकी एक के बाद एक कई फिल्में आई जो बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रहीं। उनकी पहली फिल्म से दर्शकों और समीक्षकों की वाहवाही लूटने के बाद सुशांत ने romantic comedy drama, thriller, sports आदि जॉनर की फिल्में की और सभी में उम्दा काम किया। शुद्ध देसी रोमांस जैसी फिल्मों में भी सुशांत वाणी कपूर और परि और परिणीति चोपड़ा के साथ नजर आए थे। और सुशांत को सबसे ज़्यादा चर्चा भारतीय टीम के पूर्व कप्तान एम एस धोनी की बायोपिक से मिली थी। ये सुशांत की पहली ऐसी फिल्म थी जिसने 100 करोड़ का कलेक्शन किया था। इसके अलावा और भी फिल्मों में सुशांत नजर आ चुके थे। आपको बता दें कि फिल्म छिछोरे में सुशांत ने एक ऐसे पिता का किरदार निभाया था जिनका बेटा एग्ज़ाम क्लियर न कर पाने के कारण सुसाइड जैसा कदम उठा लेता है। उसकी हालत ख़राब हो जाती है और फिर जैसे तैसे मामला ठीक होता है। इस फिल्म के ज़रिए सुशांत लोगों को ये शिक्षा देना चाहते थे कि कैसी भी सिचुएशन हो, लेकिन सुसाइड करना कोई रास्ता नहीं होता। और लोगों को ये संदेश देने वाले sushant singh rajput ने सुसाइड जैसा कदम उठाकर पूरी Bollywood इंडस्ट्री और तमाम देश को शौक में डाल दिया है। sushant singh rajput आखिरी बार फिल्म केदारनाथ में नजर आए थे, जिसमें उनके साथ सारा अली खान दिखी थी। सुशांत का इस तरीके से सुसाइड कमिट करना समझ से परे है। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले, बमुश्किल पाँच दिनों पहले ही sushant singh rajput की पूर्व मैनेजर दिशा सलियन ने चौदहवीं मंजिल से कूदकर अपनी जान दे दी थी। और हाल ही में sushant singh rajput ने मुंबई के बांद्रा स्थित फ्लैट में फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली है। सुशांत ने ऐसा क्यों किया, इसकी वजह अभी तक सामने नहीं आई है, लेकिन सुशांत की मौत के साथ ही Bollywood को एक तगड़ा झटका लगा है और Bollywood ने हमेशा के लिए अपना एक दमदार एक्टर खो दिया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.